सो फ्रेंड, आज है मेरे पास Unboxing के लिए Realme Narzo 30 Pro। ये एक 5G device है। आज इस डिवाइस की करने वाला हूँ मैं Unboxing और आप लोग को बताने वाला हूँ कि इसके बॉक्स कंटेंट में क्या क्या चीज़ें आप लोग को देखने को मिल जाएगी और ये डिवाइस कैसा होने वाला है आप लोग के लिए। तो ध्यान से देखिए इस पूरे वीडियो को। सो हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ विवेक, आप देख रहे हैं Sharmaji Brothers. तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस डिवाइस की Unboxing. सो फ्रेंड, ये रहा हमारे डिवाइस का बॉक्स। जैसा कि आप देख सकते हैं Narzo 30 Pro 5G लिखा हुआ है। तो चलिए हम लोग फटाफट इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से मैं इसे बाहर निकाल लेता हूँ और जैसे ही हम लोग इसे अनबॉक्स करते हैं, यहाँ पे आप देख पाएंगे आप लोगों को एक और सेक्शन देखने को मिल जाएगा, फिल द पावर लिखा हुआ है, नार्जो बाई रियलमी। ये सारी चीज़ें आप लोग को लिखी हुई मिल जाएंगी। यहाँ पे क्या क्या चीज़ें मैं आप लोग को निकाल कर दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप लोग को एक केस देखने को मिल जाता है जिसकी क्वालिटी अच्छी लग रही है और ये हल्का सा आप लोग को ब्लैक कलर में देखने को मिल जाएगा। है ये ट्रांसपेरेंट, लेकिन ये ब्लैक कलर में आप लोग को देखने को मिल जाता है। इसकी क्वालिटी अच्छी है। इसे भी हम लोग कर लेते हैं साइड में। यहाँ पे आप लोग को देख सकते हैं यूज़र गाइड वगैरह मिल जाते हैं रियलमी की तरफ से, तो इसे भी हम लोग साइड में कर लेते हैं। ये रहा हमारा मेन डिवाइस, तो इसे मैं बाहर की तरफ निकाल लेता हूँ। तो फिलहाल तो इसे भी मैं कर लेता हूँ साइड में। यहाँ पर हम लोग इसे प्लेस कर लेते हैं और देखते हैं कि बॉक्स में क्या क्या चीज़ें हम लोग को और मिल जाती हैं। तो यहाँ पर आप लोग को काफ़ी बड़ा एक चार्जर मिल जाता है, तो इसे भी मैं आप लोग को बाहर निकाल कर दिखा देता हूँ। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे आप लोग को डार्ट लिखा हुआ है। ये 30 वाट का एक सुपर फास्ट चार्जर है, जैसा कि आप देख सकते हैं, जो रियलमी की तरफ से आता है और ये काफ़ी हैवी है और इसकी बिल्ड काफ़ी अच्छी लग रही है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप लोगों को एक केबल मिल जाता है। केबल की भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं डाटा केबल आप लोग को मिल जाता है रियलमी की तरफ से। और उसके नीचे यहाँ पे हम लोगों को एक और चीज़ मिल जाती है, इसे मैं बाहर निकालने की कोशिश करता हूँ। ये काफ़ी टाइटली फिट है यहाँ पर, तो इसे मैं कुछ इस तरीके से बाहर निकाल लेता हूँ। ये देखिए, तो जैसे ये बाहर निकलता है तो यहाँ पे आप लोगों को एक सिम इजेक्शन टूल भी मिल जाता है। तो ये हमारा बॉक्स हो गया है खाली, तो हम लोग इसे हटा लेते हैं और आते हैं मेन डिवाइस की तरफ। और ये देख सकते हैं आप, डिवाइस काफ़ी देखने में तो काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पे मैं इसके प्रोटेक्शन को हटा देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से हम लोग इसे रिमूव कर लेते हैं और आप देख सकते हैं जो डिवाइस है देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी शाइनी है। तो इसे मैं यहाँ से ऑन कर लेता हूँ। ये देखिए। सो फ्रेंड, ये जैसे ही ऑन होता है इसका मैं सेटअप कंप्लीट करता हूँ और फिर से आता हूँ आप लोग के पास और बाकी की सारी चीज़ें आप लोग को डिटेल में बताता हूँ। सो फ्रेंड, मैंने इस डिवाइस का सेटअप कंप्लीट कर लिया है। तो चलिए मैं आप लोग को इस डिवाइस के बारे में एक एक करके सारी चीज़ें बता देता हूँ डिटेल में। और सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इस डिवाइस के डिज़ाइन के बारे में। तो अगर आप इस डिवाइस को फ्रंट से देखते हैं तो काफ़ी अच्छा आप लोग को लुक देखने को मिल जाएगा। काफ़ी बड़ी आप लोग को डिस्प्ले मिल जाती है जो कि पंच होल कैमरे के साथ आती है। मैं बात करूँ इसके हेड और चेन की, तो ये भी काफ़ी छोटे हैं, काफ़ी अच्छे से सेट किए गए हैं। तो ओवरऑल अगर आप इस डिवाइस को फ्रंट से देखते हैं तो काफ़ी अच्छा लुक आप लोग को मिल जाएगा। मैं बात करूँ इसके प्रोटेक्शन की, तो यहाँ पर आप लोग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन मिल जाती है जो कि काफ़ी टफ है। बैक की अगर हम लोग बात करते हैं तो बैक में भी ये डिवाइस देखने में काफ़ी ही ज़्यादा प्यारा है, काफ़ी क्लासी है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसका जो कलर है मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद आया है, बहुत ही प्लेन और सिंपल सा आप लोगों को कलर देखने को मिल जाएगा।
यहाँ पे आप लोगों को कम्प्लीटली ग्लॉसी फिनिश मिलती है, लेकिन इसकी जो बॉडी है वो कम्प्लीटली प्लास्टिक से बनी हुई है, लेकिन यहाँ पे आप लोगों को अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक देखने को मिल जाएगा। बैक में आप लोगों को ट्रिपल कैमरा का सपोर्ट मिल जाता है, एलईडी फ्लैश मिल जाती है, नार्जो की ब्रांडिंग मिल जाती है। राइट की तरफ हम लोग जब आते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को पावर की की मिल जाएगी और इसी की के अंदर आप लोग का जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो दिया गया है। यहाँ पे हम लोग आते हैं लेफ्ट की तरफ, तो यहाँ पे आप लोग को वॉल्यूम के बटन्स मिल जाएंगे और सिम ट्रे मिल जाता है। ऊपर की तरफ आप लोग को एक माइक्रोफोन मिल जाएगा। नीचे की तरफ जब हम लोग आते हैं तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि main speaker, charging slot, main microphone और 3.5 mm का ऑडियो जैक, ये सारी चीज़ें आप लोग को इस डिवाइस के नीचे देखने को मिल जाती है। उसके बाद हम लोग आ जाते हैं डिस्प्ले की तरफ, तो यहाँ पे आप लोग को जो डिस्प्ले दिया गया है वो है 6.5 इंच का एक IPS LCD panel जो कि 120 हर्ट्ज को सपोर्ट करता है। ये काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। ये जो डिस्प्ले है ये 1080p प्लस को सपोर्ट करता है और यहाँ पे आप लोगों को 405 की PPI मिल जाती है। इसका जो डिस्प्ले है काफ़ी अच्छा है, काफ़ी कलरफुल है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। अगर आप इसमें मूवी वगैरह देखेंगे या गेमिंग करेंगे तो काफ़ी अच्छा आप लोग को एक्सपीरियंस मिल जाएगा, क्योंकि ये जो डिस्प्ले है वो 120 हर्ट्ज को सपोर्ट करता है तो ये काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसे यूज़ करने में आप लोगों को काफ़ी मज़ा आने वाला है। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं इस डिवाइस की OS के बारे में। तो यहाँ पे आप लोग को एंड्रॉइड 10 का सपोर्ट मिल जाता है। हालांकि अगर यहाँ पे 11 का सपोर्ट मिलता तो वो काफ़ी अच्छी बात हो जाती, लेकिन यहाँ पे आप लोग को एंड्रॉइड 10 का सपोर्ट मिलता है। और क्योंकि ये जो डिवाइस है एक रियलमी का डिवाइस है तो यहाँ पे आप लोग को Realme UI 1.0 देखने को मिल जाता है। इसमें भी बहुत सारे फीचर्स आप लोग को मिल जाएंगे, इसे यूज़ करने में आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब बात कर लेते हैं इस डिवाइस के परफॉर्मेंस के बारे में। इस डिवाइस में आप लोग को मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 800U Processor मिल जाता है, जो कि 7 नैनोमीटर पर बना हुआ एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पर रन करता है। ये एक 5G प्रोसेसर है जो कि काफ़ी पावरफुल है। मैं बात करूँ इसके जीपीयू की, तो यहाँ पे आप लोग को माली की तरफ से G57 MC3 की जीपीयू मिल जाती है, ये भी काफ़ी पावरफुल है। तो अगर आप इस डिवाइस में मल्टीटास्किंग करना चाहेंगे तो वो काफ़ी आसान है, बड़ी आसानी से आप मल्टीटास्किंग कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर इसमें आप गेमिंग करना चाहेंगे तो आप बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें गेमिंग कर पाएंगे। गेमिंग करने में भी आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि इसका जो प्रोसेसर है ये भी कैपेबल है और जीपीयू भी काफ़ी अच्छा है। तो अगर आप इस डिवाइस में गेमिंग करना चाहेंगे तो आप अच्छा खासा गेमिंग कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं इस डिवाइस के मेमोरी डिपार्टमेंट के बारे में। तो ये जो डिवाइस है दो ऑप्शन के साथ आप लोग को मिलने वाला है। पहला है six G B sixty four G B और दूसरा है eight G B one twenty eight G B. आप दोनों में से एक आप अपने हिसाब से पिक कर सकते हैं। मैं आप लोग को बताना चाहूँगा यहाँ पे जो आप लोग को सिम स्लॉट मिलता है वो हाइब्रिड स्लॉट है, तो यही एक चीज़ मुझे सही नहीं लगी। यहाँ पे आप लोग को दिक्कत ये होगी या तो आप दोनों सिम यूज़ कर पाएंगे या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड यूज़ कर पाएंगे। तो अब बात कर लेते हैं इस डिवाइस के कैमरा डिपार्टमेंट के बारे में। तो इस डिवाइस में आप लोग को ट्रिपल कैमरा का सपोर्ट मिल जाता है। जो मेन लेंस है वो है 48 मेगापिक्सल का, 8 मेगापिक्सल का आप लोग को अल्ट्रा वाइड एंगल मिल जाता है और 2 मेगापिक्सल का आप लोग को माइक्रो लेंस मिल जाता है। मैंने इस डिवाइस के कैमरे से बहुत सारे फोटो क्लिक किए हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। यहाँ पे जो इसके फोटोज़ हैं मुझे काफ़ी अच्छे लगे हैं, काफ़ी आप लोग को डिटेल देखने को मिल जाएंगे, काफ़ी कलरफुल हैं। बाकी आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग को इसके फोटोज़ कैसे लगे। मैं अब बात करूँ अगर फ्रंट कैमरे की, तो यहाँ पे आप लोगों को 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है। ये भी काफ़ी अच्छे फोटो यहाँ पर क्लिक कर लेता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। मैंने बहुत सारे सेल्फी भी क्लिक किए हैं और ये भी मुझे काफ़ी अच्छे लगे हैं। बाकी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोग को इस डिवाइस का कैमरा कैसा लगा।
उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं इस डिवाइस के फिंगरप्रिंट सेंसर के बारे में। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था, इसका जो फिंगरप्रिंट सेंसर है ये आप लोगों को पावर बटन में ही देखने को मिल जाएगा। ये काफ़ी अच्छी जगह पे प्लेस किया गया है और ये काफ़ी फास्ट और एक्यूरेट है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, जितने बार भी मैं इसे टैप कर रहा हूँ यहाँ पर ये क्विकली अनलॉक हो जाता है और मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रही है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, जैसे ही मैं यहाँ पर अपने थंब को यहाँ पर प्लेस करता हूँ ये क्विकली अनलॉक हो जाता है और ये काफ़ी फास्ट और एक्यूरेट है। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं इस डिवाइस के बैटरी डिपार्टमेंट के बारे में। तो इस डिवाइस में आप लोग को 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अगर आप इस डिवाइस को लंबा यूज़ करते हैं या हैवी यूज़ करते हैं तो भी आराम से आप लोग को एक दिन का बैटरी बैकअप निकाल कर ये देने में कैपेबल है। अच्छी बात ये भी है कि यहाँ पे आप लोग को थर्टी वाट का एक चार्जर देखने को मिल जाता है, जो आप लोग को बॉक्स में ही मिलता है। आप लोग को आफ्टर मार्केट खरीदने की भी ज़रूरत नहीं है और वो चार्जर इस डिवाइस को काफ़ी फास्ट तरीके से यहाँ पर चार्ज कर देगा, तो आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं इस डिवाइस के प्राइस के बारे में। तो इस डिवाइस में आप लोग को दो वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं। पहला है six G B sixty four G B जो आप लोग को सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाएगा, और दूसरा है eight G B one twenty eight G B जो कि आप लोग को उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाएगा। इस प्राइस टैग में ये जो डिवाइस है मुझे काफ़ी अच्छा पैकेज लगा है। बाकी आप लोग मुझे बताइएगा कि आप लोग को ये डिवाइस कैसा लगा। मैंने इस डिवाइस के बारे में सारी चीज़ें आप लोग को बता दी डिटेल में। आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोग के लिए नए नए वीडियोस लेकर आते रहता हूँ। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू।